तो यार दोस्तों कैसे हो और मेरे toppers hub के फॉलोअर्स कैसे हो? बढ़िया हो सारे? तो यार cbse के पेपर पास आ रहे हैं, class 10th है काफ़ी बोर्ड और 9th भी है, 9th का भी जल्दी आएगा ये वाला जो मैं अभी 10th के लिए कर रहा हूँ। सारे cbse की इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताने लगा हूँ। दोस्तों cbse एक ऐसा वो है बोर्ड जिसमें चाहे आपको क्वेश्चन भी आता हो बट फिर भी आपको क्वेश्चन नहीं आएगा, तो ये मेरा आपसे वादा है। तो चलो अब बिना किसी प्रॉब्लम के हम पहुंच जाते हैं अपने क्वेश्चंस के ऊपर। तो यार पहले पेज में मैं आपको सिर्फ इतना ही बताना चाहूँगा कि एक मिनट रुको, मैं कुछ गलत बोल रहा हूँ। हाँ, तो मैं आपको सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताऊंगा, ठीक है, ज्योग्राफी के जितने भी हैं, और ये सारे cbse के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और ज्योग्राफी का पेपर आपका मैक्सिमम इन्हीं में से आएगा, चाहे जितना मर्जी मोल्ड हो चाहे जितना मर्जी वो हो, पर ज्योग्राफी का पेपर इससे बाहर नहीं आएगा अगर आप ये वीडियो देख रहे हो। तो यार चलो शुरू करते हैं क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस हैं और आपको पता है class 10th है। पहला क्वेश्चन, अरे यार ये क्यों होता है मेरे साथ, थोड़ा कम करता हूँ इसकी पॉइंट। हम्म, तो नहीं यार ये मैं क्या कर रहा हूँ, व्हाट द हेल यार, वीडियो ख़राब कर दी सारी। हम्म, तो ठीक है ये। हम्म, तो पहला क्वेश्चन है resource, what is a resource. तो क्वेश्चन आपका बनेगा व्हाट इज अ रिसोर्स, ठीक है। तो ये पहला क्वेश्चन है cbse का। मैं जानता हूँ काफ़ी गंद हो गया है साइडों पे, बट सॉरी, रियली सॉरी, ये सब रेस कर देता हूँ मैं आपके लिए ताकि आपको वीडियो गंदी ना लगे। अरे यार अब तो ये रब भी नहीं हो रहा। <laughs> चलो तो मैं ऊंची बोलूँगा। आप पहला क्वेश्चन है आपका व्हाट इज अ रिसोर्स। तो एवरीथिंग से लेकर रिसोर्स तक, everything that is available in environment which can satisfy need provided its technology accessible economical. ये सारे इंपॉर्टेंट वर्ड है, एक भी मिस करोगे तो आधा नंबर आपका उसी समय कट गया, याद रखना मेरी बात को। इस पेज से और कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। और उसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका differentiate between the basis of exhaustibility. तो पहला है रिन्यूएबल रिसोर्सेज और दूसरा है नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज। ये दोनों अगर आप लिखोगे यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक, तो ये आपका 3 मार्क का क्वेश्चन बन जाएगा। तो ये हो गया आपका दूसरा क्वेश्चन। उसके बाद आपका आता है अगला क्वेश्चन जिसके अंदर आपने लिखना है क्वेश्चन ऑन द बेसिस। ये कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है, नहीं आएगा आपको। ये वाला हल्का सा बस रीड कर जाना, नेचुरल रिसोर्सेज रीड, ओके। जिस पे मैं रीड लिख रहा हूँ वो काफ़ी कम इंपॉर्टेंट है, बहुत रेयर चांस है आने का, बहुत ज़्यादा रेयर। तो और ये भी रीड के लिए है, ये कुछ नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा, ये बॉक्स भी नहीं आएगा आपको। तो ये ये सब बोर्ड का पैटर्न है, मैंने पीछे के बोर्ड के पेपर्स देखे और मुझे पता चला कि ये ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो वो वाला आंसर आपका जो ये वाला आंसर है on the basis of status of development वाला, वो आपका ख़त्म होता है इस पेज के यहाँ पे, इस क्वेश्चन का हो गया एंड। तो मैंने आपको अभी तक चार क्वेश्चन बता दिए हैं और ये वाला क्वेश्चन इसी साल 2018 का है। 2018 में जिनके बोर्ड के पेपर हो चुके हैं उनका पेपर मैंने चेक किया था, तो उसके अंदर मुझे ये वाला मिला क्वेश्चन, डेवलपमेंट रिसोर्सेज कैसे डिप्लीट हो रही हैं। तो ये वाला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है तीन मार्क के लिए, तो आप लोग करके जाइएगा ज़रूर अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो। बोर्ड का paper in the sense pre board के जो पेपर हुए हैं उसके अंदर ये दोनों कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, बट इनके रिलेटेड एक क्वेश्चन है जो आगे आएगा और वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो उसके बाद ये वाला भी पार्ट कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। और अब हम आते हैं रिसोर्स प्लानिंग ऑफ इंडिया पे, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये भी CBSE का क्वेश्चन है जो आ सकता है। तो रिसोर्स प्लानिंग के यहाँ से लेकर और डेवलपमेंट प्लान्स के यहाँ तक ये क्वेश्चन है। उसके बाद ये सब कट कर दो, ये कुछ नहीं आएगा आपको, चिंता मत करना इस पेज की, ठीक है। यही फ़ायदा है बस मेरी वीडियो देखने का, आपको इतने कम आंसर बताऊंगा ना और उन्हीं में से आपका पेपर है। ये वाला क्वेश्चन मैं आपको कह रहा था CBSE के लिए एक और क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट है, मतलब जिस पे मैं इंपॉर्टेंट लिख रहा हूँ, जैसे कि इस पूरे चैप्टर में मुझे अभी तक यही क्वेश्चन एक ऐसा लगा है जहाँ पे मैंने वेरी इंपॉर्टेंट लिखा है, तो ये पक्का आना है, तो इसको करके जाना है। जहाँ पे मैं CBSE का लिख रहा हूँ वो सिर्फ क्वेश्चन जो, जो करने हैं हमारे को, चैप्टर पढ़ रहे हैं तो याद भी तो करना है ना कुछ। तो ये वाला क्वेश्चन है कि क्या-क्या किया गया था ग्लोबल लेवल पे। अगर आपने मेरी वीडियो नहीं देखी है फर्स्ट चैप्टर की तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो क्या-क्या किया गया था क्लब ऑफ रोम द्वारा या बाकी जगहों के द्वारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए, तो ये यहाँ से लेकर यहाँ तक, और इसके अंदर एंड में ब्राज़ील की रियो डी जेनेरियो समिट भी आ जाती है जो कि हमने पहले लिखी थी। तो अगर आप ये पूरा आंसर लिखाते हैं तो आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, जो कि मेरे हिसाब से तीन नंबर का क्वेश्चन है। और अगर कई बेकार स्कूल्स हैं तो वो पाँच मार्क का भी डाल सकते हैं। बेकार स्कूल का मतलब है जिनकी टीचर्स को पेपर बहुत वो मतलब अच्छा नहीं बनाती हैं और जो काफ़ी डिफिकल्ट बनाती हैं, वो ऐसे क्वेश्चन को डाल देती हैं और हल्की सी भी गलती हो तो आपके मार्क्स कट जाते हैं। ये कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, ये बिल्कुल भी मत पढ़ के जाइएगा ना, इसकी जो वैल्यूज़ दी हैं वो भी ना पढ़ के जाइएगा, कुछ नहीं आने वाला है, वेस्टेज ऑफ टाइम है ये पूरा करने के आपके अगर आप करोगे। ये भी कुछ नहीं आएगा, ये भी कुछ नहीं आएगा, मैं आपको लिख के दे रहा हूँ। जे आया मेरा चैनल अनसब्सक्राइब कर देना, इसको स्कैम कर देना और आप क्या कर सकते हो। ये भी नहीं आएगा, ठीक है। यहाँ से एक अगला क्वेश्चन है जो कि CBSE के लिए आपको पढ़ के जाना ज़रूरी है कि माइनिंग क्यों ज़रूरी, ओ मतलब माइनिंग क्यों ज़रूरी क्या गया, लैंड डिग्रेडेशन कैसे हो रही है। तो ये वाला क्वेश्चन काफ़ी फाइव मार्क का क्वेश्चन आपको आ सकता है और ये ज़रूर करके जाइएगा। फाइव मार्क का क्वेश्चन है, यहाँ पे ख़त्म होगा, यहाँ पे इसका एंड हो गया है इस क्वेश्चन का। और ये है अब सॉल्यूशन है लैंड डिग्रेडेशन को कैसे बचा सकते हैं, तो ये भी इसी के बीच में आ सकता है, तो इसको भी करके जाइएगा। सॉइल एज अ रिसोर्स, ये सब कुछ नहीं आने वाला है। ये एक आपका CBSE का क्वेश्चन है और इसका क्वेश्चन बनता है लैंड डिग्रेड क्यों हो रहा है, लैंड डिग्रेडेशन के कॉज बताओ, कॉज।
मेन है इसका कॉज, ठीक है। तो ये सारा है और ये इसके सॉल्यूशन है। और उसके बाद ये आ गया सारा। तो सॉइल्स, सॉइल्स में आपको मेरे हिसाब से कुछ नहीं आने वाला है, ठीक है। तो मत करके जाना, एलुवियल मत करके जाना, ब्लैक मत करके जाना। जो ये वाला है ना ये कर जाना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है cbse के मैप्स के लिए, लोकेशन पूछ सकते हैं। और जो ये वाली लोकेशन है ये हमारे से, आ, हमारे से पूछी गई थी जब हमने बोर्ड का पेपर दिया था दो से तीन साल पहले। और जो इस बार का बोर्ड पेपर है उसमें भी यही लोकेशन पूछी गई थी, तो मैंने इसलिए इसको काफ़ी इंपॉर्टेंट माना है और ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में भी। तो ये दो चीज़ें मुझे काफ़ी इंपॉर्टेंट लगी हैं। और उसके बाद आपको रेड एंड येलो सॉइल्स करना ज़रूरी है, ये cbse में क्वेश्चन बन सकता है cbse में। और साथ ही में लेटराइट सॉइल भी आपको पूरे करने होंगे, एरिड सॉइल भी आपको पूरे करने होंगे और फॉरेस्ट सॉइल्स आपको करने की ज़रूरत नहीं है। फॉरेस्ट सॉइल्स को बिल्कुल ही काट दीजिएगा। सॉइल इरोजन आपको ये वाला पार्ट पढ़ के जाना बहुत ज़रूरी है, वेरी इंपॉर्टेंट। और ये cbse में हमें पूछा गया था जब हमने पेपर दिया था, तो ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बाकी आप सिर्फ रीड कर जाइए, ये वाला पैराग्राफ रीड कीजिए इसको, ये सब रीड करने के लिए है, ये सारा पार्ट रीड करके जाइएगा, ओके। और अपनी बुक लेकर साथ साथ मार्क करती रहिए, ये सारा पार्ट रीड करके जाइए। और ये वाला काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो इसको करके जाइए, ये आपको करने की ज़रूरत नहीं है अगर आप पढ़ते हैं इसे तो, और ये भी आपको करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसी के साथ आपका चैप्टर ख़त्म होता है और थैंक यू। तो अब हम जा रहे हैं अगले चैप्टर के ऊपर। तो ये रहा चैप्टर टू। तो जो जैसे जैसे मैं आपको मार्क करवा रहा हूँ वही वही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। चैप्टर टू सॉरी आना नहीं है, चैप्टर टू कटवाया हुआ है लोगों को। और आपको इससे अगर आपको बोला गया है कि यह चैप्टर आना है तो बिल्कुल गलत है। This chapter will not come in CBSE। तो ये चैप्टर आप बिल्कुल भी मत करके जाइएगा, ये चैप्टर नहीं आना है, not for CBSE। Okay guys, तो ये वाला चैप्टर बिल्कुल भी नहीं आना है, तो ये मत कीजिएगा, ओके, नॉट फॉर CBSE। जो मर्जी हो, हमारे टाइम में था, लेकिन इस बारी का जो cbse ने अपना निकाला है उस हिसाब से ये नहीं आएगा चैप्टर। तो अब हम सीधा चलते हैं चैप्टर थ्री पे। तो चैप्टर थ्री एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है और मैं एक मिनट रुकना, आप मैं इसको जोडो के थ्रू ओपन कर लूँ क्योंकि ये काफ़ी अच्छा स्क्रीन रिकॉर्डर है। अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं, और स्क्रीन रिकॉर्डर कह रहा हूँ, अगर ये आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। और ये वीडियो उसने स्पॉन्सर नहीं किया। हाइड्रोलॉजिकल साइकिल एक मार्क में आ सकता है, तो ये वाला पैराग्राफ बस रीड कर जाइएगा। और अगर आपके पास कोई रेफरेंस बुक है तो आप उससे भी इसकी डेफिनेशन देख सकते हैं। वैसे मैं ज़्यादातर रेफरेंस बुक को प्रेफर नहीं करता हूँ sst के लिए, और अगर आप यूज़ करते हैं, ये कुछ नहीं आने वाला है, ये कुछ नहीं आने वाला है, चिंता मत कीजिए, बिल्कुल आपको सही रिपोर्ट दूंगा मैं। ये कुछ नहीं आने वाला है, ये भी कुछ नहीं आने वाला है, इस ये चैप्टर की वेटेज ही नहीं है, बिल्कुल ज़ीरो वेटेज, ज़ीरो, बिल्कुल ज़ीरो।
ओके, तो ये भी कुछ नहीं आने वाला है। ये एक important, very very important question, very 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 very, मैं तो इसको इतना वेरी कह सकता हूँ ना दोस्तों कि आप खुद कहोगे कि सर इतना वेरी वेरी क्यों कह रहे हैं। अगर आप देखोगे तो बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पक्का आएगा आपको। एक इस चैप्टर से एक ये क्वेश्चन और एक ये डैम का क्वेश्चन जो कि यहाँ से लेके यहाँ तक है, वन मार्क में पूछ सकते हैं डिफाइन डैम, और पूछ सकते हैं क्या हाइड्रोलॉजिकल स्ट्रक्चर्स डेवलप हुए थे। तो ये सब है आपके लिए काम, ठीक है। तो ये कुछ नहीं आने वाला है, सिर्फ दो क्वेश्चन बताए अभी तक मैंने आपको इस चैप्टर से, एक व्हाट इज डैम और एक हाइड्रोलॉजिकल स्ट्रक्चर, ये भी कुछ नहीं आने वाला है। और अगले पेज पे चलते हैं, एक मिनट रुको, जा नहीं रहा है, फिफ्थ पेज पे चल यार। हम्म, तो ये भी कुछ नहीं आने वाला है, ये कुछ, ये चैप्टर में से कुछ नहीं आना। आप खुद कहोगे क्या ये क्या हो रहा है, कुछ नहीं आने वाला, कुछ भी नहीं। मैं आपको cbse का वो बता रहा हूँ आपको, मैं शेड्यूल आप पढ़ के जाओगे, वेस्ट करोगे अपना टाइम, लिटरली कह रहा हूँ। अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हो ना सही टाइम पे तो आपका फ़ायदा हो रहा है, मैं आपको लिटरली बता रहा हूँ, समझ रहे हो मेरी बात को। तो अगले पेज पे चलते हैं। चल यार, जा क्यों नहीं रहा है अगले पेज, मुझे इससे ही करना पड़ रहा है, सिक्स्थ पेज, ठीक है। तो ये भी बिल्कुल इम्पोर्टेंट नहीं है, और मैं जिस पे भी कांटा लगा रहा हूँ, पता नहीं यार ये क्या प्रॉब्लम आ गई है, मैं देखता हूँ, रुको आप। अ, अच्छा ये है, ठीक है। तो सेवेंथ पेज, सेवेंथ पेज पे ये भी कुछ नहीं आने वाला। <laughs> दोस्तों ये थर्ड चैप्टर तो इतना बेकार है ना, इतना बेकार है, कुछ भी नहीं आने वाला है, कुछ भी नहीं। एक मिनट रुको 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 रुको, एक क्वेश्चन याद आ गया, सॉरी सॉरी, बहुत बहुत सॉरी है आपसे। सिक्स्थ, सिक्स्थ पेज पे क्वेश्चन है, आना है, ये आना है, गलती हो गई है दोस्तों, माफ़ कर दो, माफ़ी दे दो अपने सर को, आना है आना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट CBSE, मैंने ध्यान नहीं दिया, मेरे को क्वेश्चन अभी मेरे पास पेपर है ना जो, मैं उससे देखकर बता रहा हूँ आपको, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैप के वे से, मैप इससे आएगा आपको, अगर आपको मैप के लिए मैप कराया है तो, ठीक है। तो मैप इससे पक्का आएगा आपको एक क्वेश्चन। जितने भी प्लेसेस मार्क कराई हैं, अब हर स्कूल की अलग अलग हैं, तो मुझे ऐसे कोई नॉलेज नहीं है कि किस स्कूल को कौन सी प्लेस मार्क करवाई है। तो सेवन्थ पेज हमें बिल्कुल नहीं आना है। और अब हम जाते हैं एट्थ पेज के ऊपर। एट्थ पेज हमारे को आना है, बहुत ज़रूरी आना है, बिल्कुल आना है, पूरा पेज आना है, ये भी आना है, वे इम्पॉर्टेंट, रीड करो इसे, रीड के लिए दे रहा हूँ बस, ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है। और एक मिनट रुको यार, मैं स्लाइड अप भी नहीं कर पा रहा हूँ, ये क्या हो गया इस ऐप को। चलो क्या कर सकते हैं अब, मजबूरी है, इस पे ही करना है, नया तो ख़रीद नहीं सकता मैं अब, पैसे नहीं। <laughs> तो ये इंपॉर्टेंट है, एंशिएंट टाइम में क्या क्या किया गया था रेन वाटर हार्वेस्टिंग को। ये कॉपी क्वेश्चन भी आपको अगर कॉपीज बनवाई हैं तो ये है उसमें, और ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ तक है एंड तक। तो एक मिनट रुको, हम्म, ये है इसका एंड पूरा, क्या क्या वेज अडॉप्ट किए गए थे रेन वाटर हार्वेस्टिंग। तो ये एक अगला क्वेश्चन हो गया आपके लिए। तो ये अब हम जाएंगे नाइन्थ पेज पे। नाइन्थ पेज पे वन मार्क क्वेश्चन है एक, पार्लर पानी के ऊपर, बस, ठीक है। और इस पूरे चैप्टर में से आपको एक कौड़ी भी नहीं आनी है, सब काट दो, सब काट दो और, और झुंझुना बजाओ। तो दसवें पेज पर अगर हम चलते हैं तो, और इससे भी आपको कुछ नहीं आने वाला है। तो थर्ड चैप्टर का जैसे आप देख सकते हैं सिर्फ तीन ही क्वेश्चन बने हैं और मेरे हिसाब से इनसे कुछ नहीं आने वाला है। ओके, तो अब हम चलते हैं फोर्थ चैप्टर पे। सबसे ज़्यादा सिक्स्थ और सेवन्थ की वेटेज है मेरी उसके अंदर, जो इतने क्वेश्चंस मैं आपको बताने लगा हूँ तो उन्हीं की वेटेज है। तो चलिए फिर काम करते हैं। एक मिनट मैं ये बंद कर दूँ, फ्री के पेज खुले हुए हैं ऊपर। हा हा हा। और दोस्तों यार कमेंट कमेंट करो वीडियोस पे, अगर यार आपको अच्छी लग रही हैं तो थोड़ा मुझे भी लाइक करो, थोड़ा मुझे भी अच्छा लगता है कि किसी को मेरी वीडियो पसंद आ रही है। चलो तो अब इसको cbse के क्वेश्चंस मार्क करने शुरू करते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर। तो आ, क्या हो गया ये दूसरा पेज, पहले पेज पे कुछ भी नहीं है, दूसरे पेज पर कुछ भी नहीं है। मैं अब काट नहीं रहा हूँ, ठीक है, जिन पे मैं मार्क नहीं करा रहा हूँ। प्लांटेशन फार्मिंग आ सकता है आपको, वेरी इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट है, कर जाना या रीड कर जाना, मैक्सिमम टू मैक्स रीड। ये चैप्टर भी मैप के व्यू से ही है, मैं आपको फिफ्थ फोर्थ थर्ड देख लेना आप खुद ही दोगे। ये पैटर्न्स पढ़ जाना, ठीक है, जिन पे टिक लगा रहा हूँ ना वो पढ़ जाना, चीज़ें इंपॉर्टेंट है। क्रॉप्स सारी पढ़ के जानी पड़ेंगी, कुछ भी वन मार्क में पूछ सकते हैं जे आप अपने नंबर नहीं गंवाना चाहते हो। फिफ्थ तो पढ़ जाना यार, ठीक है। तो सभी सजेस्ट करूँगा मैं तो, बिल्कुल करूँगा।
तो फूड क्रॉप, शुगर केन, इनकी जो प्लेसेस हैं पहली पहली वाली, जैसे शुगर केन उगती है उत्तर प्रदेश में, ऑयल सीड्स, ये नहीं आएगा, ये मत करके जाना, ये भी मत कुछ करके जाना, कुछ ना करके जाना, ये चैप्टर बिल्कुल ना करके जाना। टी आ सकता है आपको, कॉफ़ी आ सकता है आपको, हॉर्टिकल्चर क्रॉप कभी भी नहीं आया आज तक, एक भी पेपर में नहीं पूछा गया, ठीक है। तो रबर आ जाता है, मेरे को इस बार मेरे को मेरे टाइम में आया था, तो इम्पोर्टेंट है ये काफ़ी। और ये क्या हो रहा है, तो सेव करके नीचे फाइबर क्रॉप्स आ जाती हैं, तीन फाइबर क्रॉप्स के नाम बताओ, चार हैं सॉरी, नेचुरल सिल्क और सेरीकल्चर की वन मार्क डेफिनेशन, कॉटन आ जाता है, कॉटन प्लेस आ जाती है, कहाँ पे उगती है। मेन ये मैप ऑफ व्यू से ही है कि कॉटन कहाँ कहाँ उगती है, जूट कहाँ कहाँ उगती है, यही इस चैप्टर में मेन है। और उसके बाद आ, ये वाला एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है जो इसी साल आया है 2018 के अंदर, 2018 का क्वेश्चन है ये वाला प्री बोर्ड्स के लिए, ठीक है। ये वाला, ये सारा पूरा पूरा सब कुछ फाइव मार्क में आया था, पूरा पूरा, हम्म, कुछ मार्क कराने वाला ही नहीं है, पूरा है, ये कुछ नहीं आना, ठीक है। ये अब देखो इतना सारा कटवा दिया है। फूड सिक्योरिटी के बाद तो वैसे ही कटा हुआ है, cbse में ही कटवाया हुआ है, cbse की साइट पे आया हुआ है कि इससे आगे कुछ नहीं आएगा। अगर आपकी टीचर ने आपको लिखवाया है, आपका स्कूल आपको आगे करवा रहा है, तो मत करके जाना, क्योंकि cbse ही नहीं डालेगा, वो मेरी गारंटी है आपको। इसके बाद कुछ नहीं आने वाला है। और ये वाला सारा भी इम्पोर्टेंट है, सब करके जाना पड़ेगा। बस ये एंड वाला पार्ट हल्का सा इम्पोर्टेंट है, बाकी तो मैंने आपको इतना कुछ कटवा ही दिया है इस पूरे चैप्टर में, कुछ भी नहीं है, ये सब कुछ नहीं आने वाला है, मैं आपको बता रहा हूँ। मत करना ये पेज ही मत करना, छोड़ देना, मैं कह रहा हूँ ना, छोड़ देना। अगर भरोसा कर रहे हो, फॉलो कर रहे हो, तो इतना भरोसा तो कर लो ना आप मेरे पे, ठीक है। तो ये तो कुछ भी नहीं आना है, तो ये फोर्थ चैप्टर तो यही था। अब आ जाओ यार फिफ्थ चैप्टर पे। फिफ्थ चैप्टर में बहुत कुछ है, बहुत ज़्यादा है, तो इसकी मार्किंग काफ़ी करवानी पड़ेगी मुझे आपको, क्योंकि इसकी वेटेज काफ़ी है। फर्स्ट पेज पे तो कुछ नहीं है, एक मिनट, ये फर्स्ट पेज नहीं है, है ना? हाँ, तो सेकंड पेज पे था मैं को, वो तो सेकंड पेज खुला हुआ है, तो फर्स्ट पेज पे यार कुछ नहीं है, तो कुछ भी मत करके जाना। फर्स्ट पेज चैप्टर में कुछ नहीं है, नथिंग, ओके। तो अगला पेज देखते हैं, तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन शुरू हो जाते हैं। पहला क्वेश्चन ये है, cbse के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। अरे यार क्या हो गया, इसे लिख नहीं रहा है, चलो हैंग हो गया लगता है। <laughs> अठारह मिनट की वीडियो बन गई है, चलो बड़ी वीडियो बन रही है, अब क्या कर सकते हैं। तो ये क्या हो गया इसको, हैंग क्यों हो गया ये? तो फिर से पीडीएफ खोल लेते हैं और हम क्या कर सकते हैं। तो फर्स्ट वाला आना नहीं है, सेकंड वाला अगर हम देखें तो हाँ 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 बंद कर रहा हूँ मैं, और इसको जोडो ऐप के तो वो प्रॉब्लम आ जाती है कई बारी, तो चिंता की बात नहीं है उसकी। तो ये सेकंड पेज है, और क्या ये वाला क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है काफ़ी, और कर जाना ये वाला इम्पोर्टेंट है काफ़ी, ये वाला इम्पोर्टेंट, ठीक है। तो ये cbse के पॉइंट ऑफ व्यू से वन मार्क का क्वेश्चन है, किसी की भी डेफिनेशन पूछ सकते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये सारा आंसर अगले पेज तक फाइव मार्क के लिए मिनरल्स के बारे में, वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, तो मैं नीचे भी स्क्रॉल डाउन करता हूँ और ये भी, ये वाला भी आएगा, ये सारा फाइव मार्क में पाँच पॉइंट है। दूसरा ऊपर, पहला दूसरा, बुक खोल लो ना साथ साथ। अब मैं आपको जल्दी जल्दी करवाना पड़ेगा, वीडियो काफ़ी बड़ी बन रही है और कौन इतना लंबा देखेगा मेरे को। तो ये सारा पार्ट यहाँ तक एक आपका आंसर बनता है, और जो पिछले पेज पर भी है, ठीक है। ये कुछ नहीं आना है, ये नहीं आना है, ये नहीं आना है, ये नहीं आना है, ये नहीं आना है। ओके, ये आ जाएगा, very important, very very important, five mark question पक्का है cbse का, cbse. देखो ज्योग्राफी आपको बीस नंबर की आनी है, ठीक है, तो इसीलिए कम क्वेश्चंस मैं ऐसे मार्क करा रहा हूँ वेरी इंपॉर्टेंट वाले। आपने देखे होंगे, मैंने सिर्फ अभी तक तीन या चार ही वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि बाकी तो हमें करके जाने ही पड़ेंगे, लेकिन ये वालों के आने के चांस काफ़ी ज़्यादा हैं। तो मैं जानता हूँ काफ़ी गंद मच रहा है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये आपको मैप के तौर पे कराया होगा तो मुझे बताने की ज़रूरत है नहीं। मैप के लिए जो छः नंबर हमें लेने ही लेने हैं, sst में फुल मार्क्स हमने लेने हैं। तो मेरी ये वाली वीडियोस को देखो, अगर इस वीडियो पे रिस्पॉन्स अच्छा आया और आप लोगों ने लाइक और कमेंट किया, और ये वाला तो मैं कहता हूँ दोस्तों लाख परसेंट, वन लाख परसेंट कह रहा हूँ मैं आपको, आना है, आना है, आना है। ये तो आप कह लो cbse वालों ने मेरे से ही पूछा है, हैजर्ड्स ऑफ माइनिंग पूरा। और जो यहाँ पे ये जो दिया हुआ है ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको तो तारा बना लो, जितने तारे कहोगे ना आप लोगों के लिए तारे बना दूंगा मैं इस पे। वन मार्क क्वेश्चन पक्का है एक तो इससे, ठीक है। ये नहीं आना है, ये नहीं आना है, कुछ नहीं करना हमने, कुछ नहीं, कुछ नहीं आना।
ये भी मैप के तौर पे इम्पोर्टेंट है, ठीक है। ये कुछ भी नहीं आना, जो आप करके जा रहे हो आप बहुत बड़े बेवकूफ़ हो और मेरी वीडियो देख रहे हो और आप सोच रहे हो कि ये क्या सब कटवा रहा है, क्योंकि 20 मार्क की आनी है यार, आप खुद दिमाग लगाओ। और मैं, मैं आपको गलत चीज़ तो बताऊंगा नहीं, ठीक है। तो ये चैप्टर ऐसे ही ख़त्म हो जाता है, तो कुछ नहीं आना है, कुछ भी नहीं, सिर्फ 2-4 क्वेश्चन जो आपको बताए हैं, पूरी वीडियो को रिवाइंड कर कर फिर से आप आराम से मार्क कर लो, पॉज करके देखो, जैसे मर्जी शुरू से देख के मार्क कर लो, समझ रहे हो मेरी बात को। तो अब मैं इसको बंद कर रहा हूँ, ठीक है। तो अब के, अब से आपके इन सभी 5 चैप्टरों में से मैंने मुश्किल से आपको 15 या, अ, 10 नंबर का मार्क कराया है, बाकी सारा इन 2 चैप्टरों में फंसा हुआ है। मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज, और इसके पहले पेज पे ही ऐसा क्वेश्चन है जो इस साल प्री बोर्ड में आया है बच्चों को, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन मैन्युफैक्चरिंग की डेफिनेशन, ठीक है। पक इस जो आ रहा है ना अब ये CBSE 2018 में डालेगा, पक्का डालेगा, 2018 में आया है ये प्री बोर्ड में, प्री बोर्ड्स, ठीक है। और जो ये वाला जो साथ में क्वेश्चन है ये भी आया है, 4 मार्क में आया, कहते define manufacturing, why manufacturing is important. Low 5 mark में आ गया आपका ये क्वेश्चन, ठीक है। ये 4 पॉइंट दिए हुए हैं, सेम टू सेम लिख के आओगे नंबर आपके, ठीक है। अब ये करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये भी कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ये भी कुछ, अगला पेज पूरा काट दो, ठीक है। ये भी पूरा काट दो, ये भी पूरा काट दो, आ, आ, ये भी पूरा काट दो, ये भी पूरा काट दो, ये भी पूरा काट दो। शुगर इंडस्ट्री कर जाना, जूट इंडस्ट्री कर जाना, टिक मार रहा हूँ क्योंकि ये सारी करनी पड़ेगी, 5 मार्क में पूछ सकते हैं, note on jute industry, note on sugar industry, तो फिर आप क्या करोगे, वो सब करना पड़ेगा। मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री का तो ये कुछ है नहीं, यही से इस पे भी नोट आ सकता है, ये भी करनी है, ये सब करना है, ये भी करना है, ये पूरा करना है और यहाँ तक करना है। ये 5 मार्क में पूछ सकते हैं, जो नोट आ गया सारा लिखना पड़ेगा, ये भी करनी पड़ेगी, इस पे भी नोट आ सकता है, ये पूरे चैप्टर करने पड़ेंगे जैसा कि मैंने आपको बताया। ये भी करना पड़ेगा आपको, फर्टिलाइजर इंडस्ट्री भी करना, क्योंकि बोर्ड कुछ भी पूछ सकता है। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री मत करके जाना, ये भी मत करके जाना, ये भी मत करके जाना, ये वाला पेज पूरा काट दो, ये वाला पेज भी पूरा काट दो, कुछ नहीं आने वाला। जो जो टिक मैं देखो कितना कटवा भी रहा हूँ और जो आना है मेन वो बता भी रहा हूँ, तो वो जो बताया है वो कर लेना, जल्दी इसलिए कर रहा हूँ, जो टिक मरवाए हैं ना वो कर लेना, जो कटवा रहा हूँ वो छोड़ देना यार, समझ रहे हो मेरी बात को। अरे यार क्लोज ऑल, तो ठीक है यार, अब आ गई अगला चैप्टर लाइफ लाइन ऑफ इकोनॉमी। ये तो मैं पहले ही ऊपर से ही कटवाना शुरू करता हूँ, ये भी काट दो, जो जो टिक मरवा रहा हूँ वो करते रहो। ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अब मेरे को जूम करना पड़ेगा क्योंकि मुझे आपको बताना है। Zoom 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 zoom. जब अपनी बुक्स खोल सकते हो तो बहुत बेटर है, आपको समझ भी आता रहेगा। तो ठीक है, तो ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। क्यों रोडवेज बेटर है रेलवे से, एडवांटेजेस है इसके अंदर रेलवे की, तीन मार्क में पूछ सकते हैं, तो ये वाला वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और उसके बाद सेव, और उसके बाद अकेला गोल्डन क्वालिटी लेटरल, गोल्डन क्वालिटी, मैं तो यही कहता हूँ गोल्डन क्वालिटी लेटरल, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बाकी ये सब काट दो, कुछ नहीं आने वाला है, कुछ भी नहीं आएगा यार। मैं आपको सही में बता रहा हूँ, बीस नंबर की आनी है वो भी नहीं पता, शायद अठारह की हो जाए या तेईस की हो जाए, वो डिपेंड करता है। <laughs> जो अठारह की होगी फिर सिर मारोगे। तो इससे अच्छा मेरी वीडियो को फॉलो करते रहो, कल गोल्डन क्वालिटी करके जाना, क्वाड्रिलेटरल, <laughs> ठीक है। तो उसके बाद बॉर्डर रोड्स नहीं आएंगी, कुछ नहीं आएगा ये यार, कुछ भी नहीं आना, एक चुल्लू भी नहीं आना, ठीक है, कुछ भी नहीं आना। आगे चलते हैं। आ, ये आ, ये आया था पाँच नंबरों में, पिछले साल आया था ये, इस साल नहीं आया था, ठीक है। तो पिछले साल का ये काम है और इम्पोर्टेंट है ये काफ़ी, तो कर जाना इसको यार बिना किसी उसके, जो कैरी भाई बोलता है। <laughs> तो ये सब कर जाना, ओके। और उसके बाद पाइपलाइंस भी इम्पोर्टेंट है, आ जाता है तीन मार्क में, तीनों पाइपलाइंस पूछ लेते हैं, बट ये बहुत रेयर है, रेयर चांस, रेयर, मैं अभी बता रहा हूँ। अगर याद नहीं हो रहा है तो छोड़ भी सकते हो, कोई टेंशन की बात नहीं है। बोर्ड ऐसा नहीं पूछता, वाटरवेज नहीं आएगा, हाईवे ये वेरी इंपॉर्टेंट है, कॉपी क्वेश्चन भी है ये तो, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ये कर जाना सारी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट तीन है वैसे तो। मेजर सी, अगर आप कई की बुक्स में पांच भी दी हुई हैं वो पांच वाली करें, ठीक है। पोर्ट्स कर जाना वेरी इंपॉर्टेंट, नोट आ जाता है, ईस्टर्न पोर्ट्स का नाम लिखो, ठीक है। सारा important, very important. Kolkata, Paradip, Visakhapatnam, Chennai port, Tuticorin, ये पांचों पोर्ट्स का क्वेश्चन आया कि इनके बारे में लिखो ईस्ट कोस्ट पे, ठीक है। शायद आपको वेस्ट भी आ सकता है, तो इसलिए सभी याद कर लो, आपका फ़ायदा। एयरलाइंस का ये वाला क्वेश्चन, ये वाला कि परमहंस कैसे हेल्पफुल है, पवन हंस सॉरी, क्या ये एयरलाइंस कैसे ऑपरेट, कौन ऑपरेट करता है कंट्री में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देखो इस चैप्टर में से मैंने आपको चार करवा दिए हैं ऐसे वेरी इंपॉर्टेंट वाले, तो ये चैप्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी वेटेज वाला भी हो सकता है।
फिर आपको नोट आ सकता है इसके ऊपर, कम्युनिकेशन के ऊपर नोट, तो ये सारा याद कर लीजिएगा। और पोस्टल के ऊपर तो काफ़ी हद तक इस बार आया है 2018 के प्री बोर्ड्स में, 2018 के प्री बोर्ड्स में इस पे नोट आया है, तो ये इंपॉर्टेंट है। एस्टेटिक फैसिलिटीज़ वाला भी इम्पोर्टेंट है। ये इंटरनेशनल ट्रेड करने की लोड़ नहीं, मास कम्युनिकेशन करने की लोड़ नहीं, ये पूरा पेज करने की लोड़ नहीं, पर ये वाला जो हल्का सा पैराग्राफ है इसको बस रीड कर जाइए, कई बारी लिखना पड़ जाता है। तो ये थे आपके सारे मेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इससे इम्पोर्टेंट इस चैप्टर में कुछ भी नहीं है। और पूरी ज्योग्राफी में मैंने आपको मुश्किल से 45 से 40 क्वेश्चन मार्क करवाए हैं और वही मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट है। जो रीड करने को कहे हैं उनको रीड कर लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट जो कहे हैं वो पक्के हैं और उनमें से आएंगे ज़रूर। तो ये था मेरे, मेरे हिसाब से गेस पेपर आप लोगों के लिए ज्योग्राफी का। हिस्ट्री का बहुत जल्द आएगा, सिविक्स का बहुत जल्द आएगा, इको का भी बहुत जल्द आएगा। तो मेरे चैनल पे ट्यून रहिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा और इसको शेयर करिएगा अगर आपको हेल्पफुल रही हो, और कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो पसंद आई। मैं toppers hub से मौलिक जैन आपसे विदा लेता हूँ। Thank you and comment करो यार, देखते हैं इस वीडियो को मैं 15 लाइक्स की एम देता हूँ, क्योंकि अभी छोटा चैनल है तो 15 लाइक्स की एम है मेरी आप लोगों के साथ। तो शुक्रिया दोस्तों, खुदा हाफिज़।